नंबर थ्री में क्या कहा है कि निम्न आकृति में एक ही आधार बीसी पर दो त्रिभुज ए बी सी और डी बी सी बने हुए हैं, ठीक है। और उसके बाद इसमें क्या कहा है कि यदि ए डी जो है बी सी को ओ पर प्रतिच्छेद करे, ठीक है, तो दर्शाइए कि जो एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी सी बटा एरिया ऑफ त्रिभुज डी बी सी जो है वो बराबर है ए ओ बटा डी ओ के, ठीक है। तो हमें जो है यहाँ पे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल मतलब एरिया का मतलब क्षेत्रफल और डी बी सी का क्षेत्रफल निकालना है। अब वो निकालने के बाद कितना आना चाहिए, ए ओ बटा डी ओ आना चाहिए। अच्छा, अब आप ये देखते हैं कि ए बी सी, ठीक है, तो इसमें अगर क्षेत्रफल निकालेंगे तो क्या होता है, एक बटा दो गुना आधार गुना ऊंचाई, क्षेत्रफल का यही सूत्र होता है। तो आधार तो बी सी हो जाएगा, ऊंचाई के लिए हम यहाँ पर एक लंब खींच लेंगे, ठीक है, ए से। इसी तरीके से अगर हम डी बी सी की बात करें तो आधार तो क्या हो जाएगा, बी सी हो जाएगा, एक लंब और खींच लेंगे यहाँ से, ठीक है। तो जिससे आपका जो है आपको सबसे पहले लंब खींचना होगा, रचना करनी होगी इसमें, ठीक है। तो सबसे पहले आप जो है इसमें दिया है लिख लेते हैं, जो है दो त्रिभुज दिए हैं आपको, दिया है ये त्रिभुज ए बी सी व त्रिभुज डी बी सी, ठीक है, और एक ही आधार, एक ही आधार बी सी पर बने हुए हैं, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, ये दिया है और एक रचना और लिख लेते हैं। रचना, रचना में हो जाएगा कि ए एम जो है, ठीक है ना, ये ए एम जो है वो लंब होगा आपका किस पे, बी सी पर, व डी ए से एम कर दिया, तो यहाँ पे आप इसको ले लीजिए ये ए एम और यहाँ 90 डिग्री। इसी तरीके से हम डी से कोई भी ले लीजिए, एन ले लीजिए आप यहाँ पे, ठीक है, तो इसको डी एन कह देंगे और ये 90 डिग्री कर देंगे क्योंकि हमें क्षेत्रफल निकालना है, ठीक है। तो यहाँ से डी एन जो है लंब है बी सी खींचा, बस इतना आपको लिखना है और ये रचना हो गई। और जो सिद्ध कर, सिद्ध करना है वो भी लिख दीजिए यहाँ पर, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप हमें सब कुछ लिखना होता है, ठीक है। इन स्टेप के आपको मार्क्स मिलते हैं। सिद्ध करना है कि एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी सी बटे एरिया ऑफ त्रिभुज डी बी सी बराबर ए ओ बटा डी ओ के हल। अब देखिए आप कैसे करेंगे। सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम एरिया ऑफ त्रिभुज जो है ए बी सी निकाल लेते हैं, बटे ऐसे निकाल लेते हैं एरिया ऑफ त्रिभुज डी बी सी बटे करके। कैसे, अब एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी सी क्या होगा, एक बटा दो गुना आधार बी सी गुना ऊंचाई कितनी होगी, ये ए एम, ठीक है, बटे एक बटा दो गुना, अब आधार कितना होगा, बी सी होगा, गुना ऊंचाई क्या होगी आपकी, डी एन हो जाएगी, ठीक है। इससे पहले आप लिख सकते हो त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज ब्रैकेट में कर सकते हो, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है एक बटा दो गुना आधार गुना ऊंचाई, ठीक है, चलिए अब यहाँ से एक बटा दो से एक बटा दो कैंसिल, बी सी से बी सी कैंसिल, बराबर क्या आया ए एम बटा डी एन। चलिए अब यहाँ पर एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी सी बटे एरिया ऑफ त्रिभुज डी बी सी बराबर ए एम बटा डी एन आया है, लेकिन हमें लाना क्या है ए ओ बटा डी ओ। अब आप देखिए यहाँ पर इसमें ए एम बटा डी एन तो आ गया है, लेकिन लाना है ए ओ बटा डी ओ। अब आप ये देखते हैं कि अगर मैं ये दो त्रिभुज ले लूं, ये जो छोटे छोटे से दिख रहे हैं ए ओ एम और आपका डी ओ एन, अगर मैं ये दोनों त्रिभुज ले लूं और इनको अगर मैं समरूप कर दूं तो आपको पता है समरूप भुजाओं की जो संगत भुजाओं का अनुपात होगा वो बराबर होगा, और वहीं से संगत भुजाओं का अनुपात क्या होगा, ए एम बटा जो डी एन होगा वो बराबर आ जाएगा ए ओ बटा डी ओ के, अगर मैं इनको समरूप सिद्ध कर देता हूं। ठीक है, तो हम यहाँ पे समरूप सिद्ध करते हैं, तो इसलिए अब यहाँ पे करते हैं त्रिभुज हम ले लेते हैं ए ओ एम व डी ओ एन। ठीक है, तो यहाँ पे समरूप, अ, त्रिभुज डी ओ एन में अब देखिए ये नब्बे डिग्री है एक कोण, इसका भी एक कोण नब्बे डिग्री है, तो बराबर कर देते हैं कि कोण ए एम ओ बराबर है कोण डी एन ओ, क्यों, प्रत्येक नब्बे डिग्री, नब्बे डिग्री। चलिए एक हो गया। अच्छा अब यहाँ पे कर सकते हैं ये कोण जो है बराबर इसके होगा, शीर्षाभिमुख कोण होगा, तो यहाँ पे होगा कोण ए ओ एम बराबर होगा कोण डी ओ एन के शीर्षाभिमुख कोण, शीर्षाभिमुख कोण। अब आप जानते हैं कि अगर किसी भी दो त्रिभुज के जो है दो कोण बराबर हो जाते हैं तो तीसरा अपने आप बराबर हो जाता है, तो इसलिए हम यहाँ पे कह सकते हैं कि ये त्रिभुज जो है ए ओ एम जो है आपका दो संगत कोण अगर बराबर हो तो तीसरा संगत कोण स्वतः बराबर हो जाता है, ये बात है। ठीक है, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि त्रिभुज ए ओ एम जो है वो क्या होगा, समरूप होगा त्रिभुज डी ओ एन के, कैसे, ए ए समरूपता कसौटी से, समरूपता कसौटी से। तो यहां तक आपको समरूप हो गए। अब जब समरूप है तो हम जानते हैं कि चूंकि समरूप त्रिभुजों की संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है, समरूप त्रिभुज की संगत भुजा का, संगत भुजाओं का अनुपात का अनुपात बराबर होता है, बराबर होता है। चलिए अब जब संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है तो हम क्या करेंगे, इसकी संगत भुजाओं का अनुपात बराबर करेंगे। इसमें को क्या होगा कि मतलब ए एम बटा, जैसे अभी यहाँ के हिसाब से आपको बता रखा है, ए ओ बटा क्या होगा, डी ओ होगा, तो ए ओ बटा डी ओ बराबर किसके होगा, ओ एम बटा ओ एन के, ओ एम बटे ओ एन बराबर क्या होगा, ये ए एम बटा डी एन के, ए एम बटे डी एन के। क्लियर है इतनी बात। इसको समीकरण नंबर जो पहले वाली थी इसको समीकरण एक मान लीजिए और इसको समीकरण दो मान लीजिए, और एक व दो से आप लिख सकते हो कि ए एम बटा डी एन किसके बराबर होगा आपका, ए ओ बटा डी ओ के लिख सकते हो, या फिर आप इसको जो समीकरण दो जो मानोगे वो इसको मान लीजिए आप कि ए ओ बटा यहाँ से डी ओ बराबर होगा ए एम बटे डी एन के। क्लियर है यहाँ तक? बस अब समीकरण एक में इसका मान रख देते हैं ए एम बटा डी एन का। तो समीकरण एक से क्या होगा कि एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी सी बटे एरिया ऑफ त्रिभुज डी बी सी बराबर होगा, ये था ए एम बटे डी एन था, तो बराबर हो जाएगा किसके, ए ओ बटे डी ओ के। ठीक है, समीकरण एक व दो से। ठीक है, ए ओ बटा डी ए डी ओ यही लाना था आपको। चलिए इति सिद्धम सिद्ध हो गया इस प्रकार। ये क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन का।